हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल सीमास फ़ूड में। तो फिर आज हम बनाने जा रहे हैं ये पनीर की सब्ज़ी, जिसके लिए मैंने ले लिया है आधा किलो पनीर और इसे मैं दस मिनट के लिए मैरिनेट कर दूँगी और इसे ये छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है मैंने। अब इसे मैं बाउल में डाल दूँगी और इसमें थोड़े थोड़े मैं मसाले ऐड करूँगी मैरिनेट करने के लिए। तो सबसे पहले इसमें मैं डाल दूँगी ये आधा चम्मच मैं डालूँगी मिर्ची, ये नमक डाल दूँगी मैं आधा चम्मच ही, और ये धनिया पाउडर डाल दूँगी और ये गरम मसाला बिल्कुल इसे थोड़ा सा डालूँगी मैं, और ये काली मिर्च और जीरा पाउडर ये रोस्टेड है, और ये हल्दी। और इसे हम क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 10 मिनट के लिए इसे हम रख देंगे। तब तक हम मसाले तैयार कर लेंगे। अब इसके लिए मैंने ये लिया है, देखिए ये दो बड़े आकार के मैंने प्याज ले लिए हैं। ये लिए है मैंने 10 से 12 लहसुन की कली और ये लिया है मैंने ये प्याज, इसे मैं फ्राई करूँगी। और ये प्याज और ये लहसुन और ये थोड़े से मैंने खड़े मसाले लिए जिसे रोस्ट करके मैं डालूँगी। ये धनिया है, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, तेज़पत्ता, दालचीनी और लाल मिर्च, इसे मैं रोस्ट करके और डालूँगी। और ये थोड़े थोड़े मसाले लिए हैं सब, मैं डालती जाऊँगी फिर बताऊँगी आपको। और ये टमाटर, इसे भी मैं रोस्ट कर लूँगी पहले, उसके बाद मैं इसे पीस लूँगी। इसे मैं फ्राई करूँगी तेल में और उसके बाद मैं इसे पीस लूँगी। तो सबसे पहले ये मसाले लिए हैं मैंने, ये खड़ी मिर्च है, ये दो बड़े चम्मच खड़ा धनिया, ये दो इलायची और ये बड़ी इलायची और ये दालचीनी, और इसे मैं रोस्ट कर लेती हूँ। मसाले थे उसे मैंने रोस्ट कर लिया है और ये बिल्कुल आधा चम्मच मैं इसमें तेल डालूँगी और ये टमाटर को इसी में मैं फ्राई कर लूँगी। इसको भी मैं एक से दो मिनट ही करूँगी। और ये देखिए टमाटर को मैंने बस एक से दो मिनट ही इसे पकाया है, ज़्यादा हमें इसे पकाना नहीं है, सिर्फ हल्का फ्राई करना है। और अब मैं इसमें फिर से डाल दूँगी ये दो चम्मच तेल, बड़े चम्मच, दो से तीन चम्मच। और ये हो गया तेल गरम, तो इसमें मैं पहले ये डाल दूँगी जीरा, आधा चम्मच डाला है मैंने, और ये बड़ी इलायची और एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा और ये तेज़पत्ता, और इसे अच्छे से फ्राई कर लूँगी मैं। इसके बाद मैंने जो काटा था एक प्याज, इसे अच्छे से फ्राई होने दूँगी। और ये जो मैंने प्याज कट किया था, दो छोटे प्याज मैंने कट कर लिए थे, अब इसे मैं ब्राउन होने तक भून लूँगी। और उसके बाद मैंने ये लिया है, दो प्याज और कट कर लिया है मैंने, और ये लहसुन दस से बारह कली लिया हुआ है, इसको मैं क्या करूँगी, पीस लूँगी। और जो टमाटर मैंने रोस्ट किया था उसे भी अलग पीसूँगी। और ये देखिए प्याज बिल्कुल अच्छे से हो चुका है फ्राई। तो अब मैं इसमें प्याज और ये लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी और इसे अच्छे से भून लूँगी। और ये देखिए तब तक प्याज भून रहा है, तो मैं इसमें इस सब्जी में यूज़ करती हूँ ये काजू। तो मैंने लिया है ये सात से आठ काजू और ये मगज़ के एक चम्मच मैंने मगज़ के बीज ले लिया और इसे भिगा दिया है मैंने गुनगुने पानी में। और इसका मैं पेस्ट पूरे मसाले भून जाएँगे तब मैं इसको डालूँगी। तो मैं पीस लेती हूँ मिक्सी में। और ये भून गया प्याज और इसमें अब टमाटर का पेस्ट मैं ऐड कर देती हूँ और इसे अच्छे से भूनूँगी। जब ये कढ़ाई छोड़ने लगेगा तब मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। और मैं इसमें हल्का सा नमक ऐड कर देती हूँ ताकि ये अच्छे से भून जाए जल्दी।
अब ये थोड़े थोड़े हम इसमें मसाले ऐड कर देते हैं। तो ये एक चम्मच मैं डाल दूँगी ये लाल मिर्च और ये एक चम्मच ही लिया है मैंने ये जीरा और काली मिर्च और ये एक चम्मच मैं डाल दूँगी इसमें हल्दी और ये एक चम्मच धनिया पाउडर, क्योंकि हमने उधर दो चम्मच धनिया धनिया और खड़ा भुना हुआ है जिसे रोस्ट किया है मैंने, इसलिए हम ज़्यादा इसमें मसाले यूज़ नहीं करेंगे। और इसे मैं अच्छे से और भून लूँगी। और ये इसमें फ्राई पैन में मैं एक चम्मच तेल डालूँगी और ये जो मैंने मैरिनेट किया था पनीर, उसमें हम इसे रोस्ट कर लेंगे। और ये देखिए मसाले बिल्कुल अच्छे से भून चुके हैं। तो ये जो मैंने काजू और मगज़ का पेस्ट बनाया था, उसे अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी और ये लैम्प बिल्कुल लो रखूँगी मैं, क्योंकि काजू बहुत जल्दी गाढ़ा होता है तो ये तली में लगे ना, इसीलिए हम लैम्प बिल्कुल कम रखेंगे। और ये देखिए मसाला बिल्कुल अच्छे से भून चुका है। अब इस स्टेज पे मैं क्या करूँगी, ये जो मसाले मैंने रोस्ट करके पीसे थे, उसे मैं इसमें ऐड कर दूँगी और इसे भून लूँगी हल्का सा। और ये हमारा पनीर भी अच्छे से हो चुका है रोस्ट। पहले मैं इसे अच्छे से भूनूँगी और इसमें मैं पानी नहीं डालने वाली, इसके ग्रेवी के लिए मैं डालूँगी इसमें एक कप दूध और उसमें मैंने दो कप पानी डाल के और क्या किया उसे हल्का गुनगुना कर लिया है। ये देखिए, ये एक कप दूध लिया था मैंने और इसमें दो कप पानी डाल के इसे ये हल्का सा बस हम इसे गुनगुना करेंगे। और ये आधा कप ले लिया मैंने मटर और इसमें डाल दूँ जब मसाला भुन गया है तो मटर को इसके साथ मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। अच्छे से फ्राई कर लूँगी। और हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे तो लैम्प हमें कम करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ़ जब हम काजू और मगज़ का पेस्ट डालेंगे तब हमें लैम्प एकदम ज़रूरत है। और ये देखिए भून गया अच्छे से, मटर मिक्स हो गया इसमें। तो अब मैं ये कर दूँगी ये दूध थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे इसे। और आपको अगर और ग्रेवी चाहिए होगा तो इसमें आप पानी और ऐड कर सकते हैं। और इसे बॉईल होने देंगे, फिर हम इसमें पनीर को ऐड करेंगे। पनीर को हमें इसके साथ भूनने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसे हमने मैरिनेट कर लिया था और इसमें फ्राई कर लिया है, इसीलिए ये देखिए ये बॉईल भी हो गया। तो अब इस स्टेज पर मैं इसमें पनीर को ऐड कर दूँगी। बहुत ही टेस्टी बनता है, आप बिल्कुल एक बार ट्राई करके देखिए सब्ज़ी। अब धीरे धीरे मैं पनीर इसमें ऐड कर दूँगी। ये थोड़ा सा गर्म है इसीलिए मैं पहले इसे निकाल लेती हूँ अच्छे से। और ये देखिए, और अब इसे क्या करते हैं, हल्का सा हम ये फ्लेम मीडियम कर देते हैं और इसे ढक के सात से आठ मिनट तक पकने देते हैं। मीडियम फ्लेम पे इसे हम सात से आठ मिनट पकने देते हैं। और ये देखिए मुझे ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी लग रही है तो मैं इसमें एक कप गुनगुना पानी और ऐड कर देती हूँ। ये जिसमें मैंने पनीर फ्राई किया था उसी में मैंने पानी गर्म कर लिया और ये ऐड कर दिया। और बिल्कुल रेडी हमारी सब्ज़ी। और नमक हमने थोड़ा थोड़ा करके कई बार डाला है तो इसीलिए मैं नमक बिल्कुल ये आधा चम्मच इसमें ऐड करूँगी, क्योंकि नमक हमारा बिल्कुल पर्याप्त है इसमें। मैरिनेट किया था तब भी डाला था, मसाले में डाला था, और ये बिल्कुल इतना मैं नमक और डालूँगी। और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं नमक।
और ढक दें इसे और बस तीन से चार मिनट और पकने देते हैं, फिर रेडी हमारी सब्ज़ी। ये देखिए बिल्कुल तैयार है हमारी सब्ज़ी और इसे बीच बीच में आप चलाते रहें। और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक चम्मच गरम मसाला और उसके बाद मैं इसमें ये ऐड करूँगी कसूरी मेथी। इसे हाथों से करके डाल दूँगी इसमें। और ये कटा हुआ हरा धनिया बिल्कुल तैयार है हमारी सब्ज़ी। आप भी बनाइए और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.